आप इस photo में देख पाओगे कि उपर steel को छोड़ा गया है थोड़ा वहाँ पर concrete नहीं डाला गया है तो सवाल यह है कि यहाँ पर concrete क्यों नहीं डाला गया है और यह steel क्यों छोड़ा गया है उपर अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप अपना answer कमेंट में लिखके मिल करने आपको बैंड होכे नीचे जा ना तो इसके पीछे halfa यहां होता है कि आपका जब यह देखनी को मिलता है जब ईअप सब्षरल देखने को उसकी पर इस पैशने और नहीं बनवाते हैं और अपने हिसाब करते हैं यह काम को तब अगर तीन मीटर से कम है लेंद इस टेर की तब चांस है कि आपको इस टाइप के फेलियर देखने को ना मिले आपको क्या लगता है यह फेल क्यूं है अपनी राय कमेंट में लिखके बता सकते हैं इस फोटो में आप देखोगे कि एक जीना जा रहा है उसके बाद उसकी लेंडिंग है लेंडिंग पर देखोगे तो यह बड़ा सा कॉलम दे दिया गया है लिकने बास समझ में नहीं आती है जो भी इसको बना रहा है तो उसके पास इतना कम दिमाग तो होगा नहीं कि यहां स उस काम को वहीं रोख लेना चाहिए और वापस से study करना चाहिए तो कहां से हमें इस टेल ले जाना है और कहां पर हमारा कॉलम है उसकी पोजीशन को वापस से चेक करना चाहिए ना कि काम करते जाना चाहिए गलत हो या सही तो ऐसा ना करें अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ मिश्टेक है तो वापस आप ड्राइंग में देखके उसे ठीक कर लें तो इस वीडियो बस इतना ही मिलेंगे अगल में वीडियो में